हाय एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए वेज पुलाव की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हमने बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। और इसमें हमने लहसुन और बिना अदरक के बनाया हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के पुलाव रेडी हुए हैं। बच्चे अक्सर हमेशा वेजिटेबल खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते, आप लोग इस तरह उन्हें ज़रूर दीजिए, वो लोग पूरा फिनिश कर देंगे। तो फ्रेंड्स, पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक फूल गोभी लिया हुआ है, गाजर लिया है, बीन्स है और दो तीन से प्याज है। बाकी इंग्रेडिएंट्स हम काट के डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम सब्जी को जितनी भी वेजिटेबल है सब्जी उनको अच्छे तरीके से धो के हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। जब कभी भी आप लोग पुलाव बनाओ तो उसके 10 मिनट के पहले यहाँ पर चावल भिगा दीजिए, तो बहुत अच्छे से चावल बन के रेडी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा खिले खिले बन के रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं बासमती ले रही हूँ, बासमती का चावल ले रही हूँ। आप लोग के पास में कोई भी चावल होगा ना तो आप वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बासमती होता है ना, तो वो मैंने यहाँ पर ढाई कप, टोटल ढाई कप यहाँ पर चावल लिया है। आप लोग ना इसमें इंग्रेडिएंट्स कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप लोग अपनी फैमिली के हिसाब से इसमें ले सकते हैं चावल। तो टोटल मैंने यहाँ पर बासमती वाला चावल मैंने यहाँ पर ढाई कप लिया हुआ है। इसमें हम पानी डाल देंगे, एक से डेढ़ कप यहाँ पर पानी डाल देंगे और इसे भीगने के लिए हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब तक हम जो वेजिटेबल लिया था उसे धो के साफ़ करके उसको हम यहाँ पर काट के ले लेते हैं, तब तक चावल भी बहुत अच्छे तरीके से भीग जाएंगे। और चावल को ना एक से दो पानी में अच्छे तरीके से हम धो लेंगे और धोने के बाद में इसे दस मिनट के लिए हम यहाँ पर कवर करके रख देंगे। सारी सब्जियों को धोकर उसे हम यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेंगे। आप लोग यहाँ टुकड़ा जो सब्जी के मैंने काटा हुआ था, आप लोग अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर मीडियम साइज के काटा है। आज जो हम पुलाव बनाने वाले हैं ना फ्रेंड्स, तो आज हम वो पुलाव कढ़ाई में बनाने वाले हैं, वो भी कढ़ाई में बनाएंगे, बहुत ज़्यादा खिले खिले बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होंगे। अक्सर पुलाव हम लोग ज़्यादा करके कुकर में बनाते हैं, तो आज हम कढ़ाई में बना के रेडी करेंगे पुलाव। उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया था। कढ़ाई में एक से दो चम्मच हम यहाँ पर तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तो उसमें हम तेज़ पत्ता हो गया, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च और वो जो छोटे वाले फूल होते हैं ना वो सब हम जितने भी खड़े मसाले होते हैं ना आप वो सब ले लीजिए और एक सेकंड के लिए मसालों को अच्छे से पका लेंगे। पकने के बाद में हम यहाँ पर दो से तीन स्लाइसेस में कटी हुई प्याज डाल देंगे। पुलाव में ना हमेशा पतली पतली लंबी लंबी प्याज ही अच्छी लगती है। तो उसके बाद ना प्याज का कलर हल्का सा थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, तो उसके बाद में सारी वेजिटेबल हम यहाँ पर डाल देंगे। फ्रेंड्स, जब कभी भी आप लोग पुलाव बनाओ तो प्याज को ज़्यादा मत पकाइए, वरना वो वेजिटेबल के साथ में प्याज को जल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने प्याज को ज़्यादा नहीं पकाया है तुरंत उसके बाद मैंने यहाँ पर वेजिटेबल को डाल दिया है। सब्जी को डालने के बाद में इसे हम ना एक से दो मिनट के लिए कवर कर देंगे और अच्छे से पका लेंगे। और फ्रेंड्स, सब्जी यहाँ पर पक के रेडी हो गई है, इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कुछ भी मसाले का यूज़ नहीं करूँगी, खाली थोड़ा सा मसाला हम टेस्ट के लिए थोड़ा सा डालेंगे।
तो फ्रेंड्स, इसके बाद मैंने नमक नहीं डाला था स्टार्टिंग में, नमक अभी हम डालेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाला है। आप लोग ना नमक इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। और छोटे वाले चम्मच से मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हल्का सा गरम मसाला और उसी चम्मच से मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल रही हूँ धनिया पाउडर। बस इसे हम डाल देंगे और आप लोग चाहें तो मसाले को ना स्किप भी कर सकते हैं। इसे डाल के ना हम मिला देंगे और मिलाने के बाद में हमने जो चावल लिया था ना भीगने के लिए रखा था, उसे एक से दो पानी से धो के डाल देंगे और इसमें हम चावल को डाल देंगे। और डालने के बाद में ना फ्रेंड्स इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अगर आप लोग भी इसी तरह चावल भिगा के पुलाव बनाएंगे तो आपके चावल ना बनाने के टाइम पे कभी भी नहीं टूटेंगे, बहुत ही ज़्यादा खिले खिले चावल बन के रेडी हो जाएंगे। तो इसे हमने मिला लिया है। इसमें हम एक से दो कप ना यहाँ पर पानी डाल देते हैं। यहाँ पर मैं टोटल डेढ़ कप पानी यूज़ कर रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है ना, जो हम चावल लेते हैं तो कभी वो पुराने होते हैं तो उसमें ज़्यादा पानी लगता है, अगर चावल नए होते हैं तो उसमें पानी कम लगता है। आप लोग ना अपने हिसाब से पानी इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे हमने पानी डाल दिया, पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद में मैंने मैं यहाँ पर थोड़ा सा वन टेबल स्पून नींबू का जूस डाल रही। नींबू का जूस डालने से ना चावल बहुत ही ज़्यादा खिले खिले बनते हैं और थोड़ा अच्छे लगते हैं खाने में। तो यहाँ पर ना तीन से चार मिनट के बाद में चावल का पानी अच्छे से सूख चुका है। इसे हमने कवर अभी नहीं किया था, इसे हम अभी बाद में ढकेंगे। तो चावल का पानी सूख चुका है, पहले चावल का पानी सूखने देंगे, उसके बाद ही हम यहाँ पर इसे कवर कर देंगे, ढक देंगे। तो यहाँ पर हम ना तीन से चार मिनट के लिए यहाँ पर इसे हम कवर कर देते हैं। ऊपर से ना बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे। और हरा धनिया डालने के बाद में ना फ्रेंड्स आप लोग पुलाव को देख सकते हैं कितना ज़्यादा यम्मी और कितना ज़्यादा खिला खिले पुलाव बन के रेडी हुआ है, जो खाने में तो टेस्टी है, ये बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से। अगर आप लोग मटर पुलाव बनाना चाहते हो तो वो भी मेरे चैनल पे मटर पुलाव की भी रेसिपी आप लोग वीडियो को देख सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे मटर पुलाव। फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching video.